Hello Friends, आज हमने बनाए हैं साबुदाना वड़ा, इनको आप वरत में खा सकते हैं, किसी पार्टी में एपिटाइजर की तरह सर्व कर सकते हैं, या शाम की चाय के साथ कभी भी इनको बना के आप खा सकते हैं साबुदाना सोक करने की प्रोसेस साबुदाना खिचडी वाले वीडियो में आपको मिल जाएगी, जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगी तो ये एक कप सोक्ट साबुदाना है, तीन से चार मैंने आलू ले लिये हैं, इनको बॉयल करके मैश कर लिया है, ये धनिया काटके रखा है, नमक, सेंधा नमक आप ले सकते हैं अगर व्रत के लिए बना रही हैं, काली मिर्ची का पाउडर है, हरी मिर्ची को काट करके अब हम आलू में मुफली को और अपनी बाकी सारी चीजों को मिला देंगे, अगर आप चाहें तो इसमें अद्रक, रेट चिली, फ्लेक्स या और कोई मसाले अपनी पसंद के भी डाल सकते हैं, मैंने इसको बहुत ही सिंपल फ्लेवर्स के साथ बनाती हूँ, तो बहुत ही अब यह अच्छी तरह से सब कुछ मिक्स हो गया है, अब हम इसको शेप कर लेंगे, मैं तो इसके बॉल्स इस तरह से बनाकर सर्फ करना पसंद करती हूँ, आप अगर दूसरी शेप में कोई टिकी या ओवल शेप में बनाना चाहें, तो आपकी मर्जी है, सारे बॉल्स को ह शुरू में 20-30 सेकेंड हम इनको ऐसे ही छोड़ देंगे, और उसके बाद हम हलके हलके हाथों से इनको रोल करते हुए फ्राइ कर लेंगे, अब यह अच्छी तरह से गोल्डन हो गए है, अगर आप और गहरा रंग चाहते हैं, तो थोड़ी देर और इनको फ्राइ कर लीज अब हम उपवास के हिसाब से एक वीक चटनी भी बना के देख लेते हैं, तो यहाँ पर मैंने अधरत लिया है, पुदीना है, धनिया है और हरी मिर्ची है, इन सारी चीजों को हम एक ब्लेंडर में डाल देंगे, धनिय की मैंने डंधल को अलग नहीं किया है, उसमें यहाँ पर लिया है, आप चाहें तो सेंधा नमक या कोई भी नमक यूज कर सकते हैं, दो चमच हम यहाँ पर दही डाल लेंगे, अगर आप वीगन हैं, दही नहीं खाना चाहते हैं, तो आप सिरफ निम्बू के साथ भी इस चटनी को बना सकते हैं, आधा मैं यहाँ पर नि यह चटनी हमारी तुरंत बिसके तयार हो गई है, और यह वड़े देखिए, बाहर से एकदम क्रिस्प और अंदर से एकदम सौफ्ट बढ़िया यह बनके रेडी हो गए है, आप मेरे चैनल को लाइक करेंगे, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से प्